हिंगनघाट शहर के जिला एवं सत्र न्यायाधीश न्यायालय ने कल बुधवार एक मार्च को अल्पवयीन पीड़ित लैंगिक अत्याचार प्रकरण में आरोपी को 10 साल कैद की सख्त मजदूरी सजा और पचास हजार रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। जुर्माना नहीं भरने में एक वर्ष के साधे कारावास की सजा सुनाई है। सरकारी अभिवक्ता दीपक वैद्य द्वारा ये जानकारी कल दी गई।
पाँच फरवरी 2014 को अलीपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक गांव में आरोपी गजानन उर्फ राजू पेंदोर ने नाबालिग पीड़िता का यौन उत्पीड़न किया था। इस मामले में अलीपुर थाने में शिकायत दर्ज भी कराई गई थी। इस मामले में एडवोकेट दीपक वैद्य ने न्यायालय की कार्रवाई का अवलोकन किया तथा सरकार की ओर से कुल तेरह गवाहों को परीक्षण किया था तथा अभिव्यक्तों को विरुद्ध दृढ़ता के तर्क प्रस्तुत कर प्रकरण को सिद्ध भी किया। उक्त मामले में जांच अधिकारी के रूप में पीआई सुभाष काले ने जांच पूरी कर आरोपियों के खिलाफ पुख्ता सबूत जुटाए थे। साथ ही court advocacy officer Dinesh Bagdi ने इस मामले में काफी मेहनत की। जिला एवं सत्र न्यायालय के न्यायाधीश विधाधर बी कातकर ने शासकीय पक्ष व आरोपी पक्ष की दलीलों के आधार पर आरोपी को 10 कठोर श्रम कारावास व पचास हजार रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि युनोरकर की रिपोर्ट।